प्लेट लगाने का मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है और अब इस मुद्दे पर कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव priyanka gandhi ने हमला बोला है। उन्होंने UP सरकार के आदेश को विभाजनकारी बताते हुए संविधान और लोकतंत्र पर हमला बोला आ, हमला बताया है और आदेश को तुरंत वापस लेने की मांग करते हुए कहा कि ऐसे लोगों पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। priyanka gandhi ने सोशल मीडिया एक्स पर ट्वीट करते हुए अपने पोस्ट में लिखा कि हमारा संविधान देश के हर नागरिक को गारंटी देता है कि उसके साथ जाति, धर्म, भाषा या किसी अन्य आधार पर भेदभाव नहीं होगा। UP में ठेलों, खोमचों और दुकानों पर उनके मालिकों के नाम का बोर्ड लगाने का विभाजनकारी आदेश हमारे संविधान, हमारे लोकतंत्र और हमारी साझी विरासत पर हमला है। समाज में जाति और धर्म के आधार पर विभाजन पैदा करना संविधान के खिलाफ अपराध है। यह आदेश तुरंत वापस लिया जाना चाहिए और जिन अधिकारियों ने इसे जारी किया है उन पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। UP में कांवड़ रूट को लेकर जारी आदेश पर सियासी घमासान लगातार मचा हुआ है। कांग्रेस के अलावा भी कई विपक्षी दलों ने इसका विरोध किया है और इस बीच एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने भी सरकार के फैसले को लोकतंत्र पर हमला बताया। उन्होंने कहा कि सरकार के फैसले से होटल और ढाबों पर काम करने वाले कई कर्मचारियों का रोजगार चला गया। देश में संविधान का उल्लंघन पंद्रह दिन तो क्या एक मिनट के लिए भी नहीं किया जा सकता। सरकार ने जो आदेश जारी किया है वो पूरी तरीके से असंवैधानिक है, गलत है। साल भर में अलग-अलग धर्मों के भी त्यौहार पड़ते हैं, तो क्या रमज़ान के महीने में सरकार शराब दुकानों को बंद करेगी क्या? वहीं जमीयत उलेमाए हिंद के अध्यक्ष मौलाना महमूद मदनी ने UP सरकार के फैसलों की आलोचना की। उन्होंने भी कहा कि अनुचित पूर्वाग्रह पर आधारित और भेदभावपूर्ण फैसले को तत्काल वापस लिया जाना चाहिए और दावा किया कि सरकार के इस फैसले से उन शक्तियों को ताकत मिलेगी जो मुसलमानों का आर्थिक बहिष्कार चाहते हैं। कुछ दिन पहले UP के मुजफ्फरनगर जिले में 240 किलोमीटर लंबे कांवड़ यात्रा मार्ग पर सभी होटल्स, ढाबों और ठेलों सहित भोजनालयों को दुकानों पर काम करने वाले के नाम प्रदर्शन करने का आदेश जारी किया गया था। इसके बाद शुक्रवार को UP सरकार ने पूरे राज्य के लिए ऐसा आदेश जारी कर दिया और सरकार के इस फैसले के बाद अब पूरी UP में kanwar yatra पर दुकानदारों को नेम प्लेट लगाना जरूरी हो गया है। तो इस पर विपक्ष अब हमलावर हो रहा है। इससे जुड़ी हुई और भी अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।